तो इस वीडियो में बात करने वाले computer age management services CAMS के बारे में और हम यहाँ पर वीकली टाइम पे इसको क्या करने वाले, इलाज करने वाले। सबसे पहले दोस्तों हमारे लिए यहाँ पर डिमांड क्या है? डिमांड जो है यहाँ पर 2300 से 250 की एक रेंज, जब तक स्टॉक इस रेंज के ऊपर है तब तक के लिए इसमें थोड़ी सी भी स्ट्रेंथ है। अगर इस रेंज का भी ब्रेक डाउन हो गया तो डाउन साइड तो फिर यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी स्टॉक के अंदर और रिकवरी होने ही थोड़ी सी मुश्किल जैसे यहाँ पर हो जाएगी। अभी तो सर यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे जो लेवल से एग्जैक्टली उसी लेवल से हमें बाउंस बैक आते हुए देखने को मिले टू टाइम्स तो, और हमारा जो 300 का लेवल था वहाँ से वहाँ से ये स्टॉक 300 रुपये अभी ऊपर निकल चुका है। अभी तो ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस यहाँ पर एक देखने को मिलेगा आपको 2800 के आसपास का। तो अगर 2800 का लेवल ऑफ साइड ब्रेक हो जाता है तो आपको कैंपस के अंदर शॉर्ट टर्म में मतलब एक ही हफ्ते के अंदर 3200 तक ये स्टॉक भागता हुआ देखने को मिल सकता है। मतलब 400 पॉइंट की स्ट्रेट फॉरवर्ड रैली आपको देखने को मिल सकती है। ठीक है, बत्तीस का लेवल ऑफ साइड से निकलता है तो फिर फाइनली आपको एक ऑल टाइम हाई का टारगेट देखने को मिल जाएगा जो कि स्टॉक को 4000 तक यहाँ पर ले जा सकता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर क्या करनी है ध्यान में रखकर चलनी है। वैसे तो कंपनी अच्छी है लेकिन प्रमोटर्स नहीं है और इनसाइडर्स में जो माल बेचा है उसकी वजह से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ट्रैक हो चुका है और डाउन साइड तो अभी हमें यह देखना है कि किस तरह से इसमें रिकवरी आती है। हमारे पास सिर्फ एक ही चीज़ है, वो है लेवल्स और पैसा जिससे भी लेवल करता है। हमें उस साइड का ट्रेड यहाँ पर लेना है। नीचे डाउन साइड में करता है तो हमें बड़े प्लेयर्स को फॉलो करते हो। यहाँ पर शोर से भी मारना पड़े तो हम जरूर मारेंगे। तो दूसरी तरफ यह जानकर से वीडियो कॉल लगाओ प्लीज़, लाइन चैनल सब्सक्राइब जरूर लेना।